ध्यान देने योग्य ज़रूरी बातें अपना कीमती समय निकालकर ज़रूर सुनें। नंबर एक, घर में उत्तर दिशा में तोते की तस्वीर लगाना शुभ होता है। इससे पढ़ाई करने वाले बच्चों का ध्यान केंद्रित होता है। नंबर दो, रोज़ाना सुबह तुलसी के पौधे पर जल चढ़ाने और शाम को दीपक जलाने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। नंबर तीन, तांबे के बर्तन को अमचूर पाउडर से साफ करने से एकदम चमक जाते हैं। नंबर चार, विटामिन ए की कैप्सूल और एलोवेरा को मिक्स करके चेहरे पर लगाने से चेहरे पर ग्लो आता है और रूखापन भी दूर हो जाता है। नंबर पाँच, स्किन टाइट करने के लिए मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल करना चाहिए। नंबर छः, घर के बाहर या प्रवेश द्वार पर डस्टबिन ना रखें। ऐसा करने से देवी देवता, देवी लक्ष्मी नाराज़ हो जाती है और साथ ही समा, समाज में सम्मान कम हो जाता है। नंबर सात, लौंग के तेल को सरसों के तेल में मिलाकर कमर की मालिश करने से कमर दर्द में बहुत जल्दी आराम मिलता है। नंबर आठ, गुड़ में काफ़ी मात्रा में विटामिन पाया जाता है जो आपके बालों को मजबूत और चमकदार बनाते हैं, इसलिए गुड़ को हमेशा अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। नंबर नौ, अगर आप ऐसी जगह पर रहते हैं जहां प्रदूषण ज़्यादा है तो आप रोज़ाना गुड़ खाया करें। आपको कभी भी सर्दी जुकाम जैसी समस्याएं नहीं होगी, क्योंकि आपके लिए अच्छा है कि शरीर का अपशिष्ट पदार्थ को बाहर निकालने में मदद करता है। नंबर दस, खट्टे मीठे अंगूर शरीर में पानी के संतुलन को ठीक करने का काम करते हैं, इसलिए उनको खाली पेट खाने से लाभ मिलता है। नंबर ग्यारह, पपीते को सुबह नाश्ता करने के बाद और दोपहर के लंच के पहले खाना चाहिए। नंबर बारह, ज़्यादा चिंगम चबाने के आदत के कारण अल्सर होने की दिक्कत हो सकती है। नंबर तेरह, दूध से बने खाद्य पदार्थ जैसे दही, मक्खन, पनीर और दूध का अधिक सेवन करें ताकि शरीर में विटामिन बी की कमी ना हो। नंबर चौदह, सर्दियों में पैरों की उंगलियां सूज जाती है, इसके लिए आप एक कटोरी में थोड़ा सा सरसों का तेल लें और कुछ बूंदें, कुछ टुकड़े लहसुन के काट कर गैस में अच्छे से पका लें और ठंडा करने के बाद इसे उंगलियों की मालिश करें। नंबर पंद्रह, रोज़ाना चेहरे पर ताज़ा एलोवेरा की पत्तियां काट कर लगाने से चेहरे के दाग धब्बे साफ हो जाते हैं। नंबर सोलह, मुंह के छालों को ठीक करने के लिए शहद में मुलेठी डालकर इसे मिक्स कर लें और इस लेप को मुंह के छाले पर लगाएं और लार को मुंह से बाहर टपकने दें। नंबर सत्रह, डायरिया में मखाना खाना खतरनाक साबित हो सकता है। मखाना फाइबर से भरपूर है और फाइबर डायरिया को बढ़ावा दे सकता है। नंबर अट्ठारह, घी में मखाना खाने, घी और मखाना खाने से डायबिटीज़ और जिन लोगों को पेट की बीमारी है, उनके लिए काफ़ी नुकसानदायक होता है। नंबर उन्नीस, अगर आपको किडनी से जुड़ी कोई बीमारी है तो आप उसके लिए दवाई ले रहे हैं तो यह दावा है कि अचानक से बीपी बढ़ने बीपी बढ़ने के कारण हो सकती है। नंबर बीस, अगर आप थायराइड से पीड़ित हैं तो आपको अपनी डेली डाइट में धनिया, नारियल, सूरजमुखी के बीज, कद्दू के बीज, मूंग आदि को शामिल करना चाहिए। नंबर इक्कीस, सौंफ और मिश्री का सेवन करने से आँखों की रोशनी तेज होती है। नंबर बाईस, कढ़ी पत्ते को सरसों के तेल में मिलाकर पका लें और इसे ठंडा करके छानकर इसे अपने बालों की मालिश करने से बालों की जड़ें मजबूत होती हैं। नंबर तेईस, गेंदे की पत्तियों को उबालकर इस पानी से कुल्ला करने से दांत दर्द में राहत मिलती है। नंबर चौबीस, गेंदे की पत्तियों का रस कान में डालने से कान दर्द में आराम मिलता है। नंबर पच्चीस, भुने हुए चने का सेवन करने से आपका वज़न तेज़ी से कम होने लगेगा। नंबर छब्बीस, ज़्यादा थूक बाहर निकालने से दिमाग कमज़ोर होने लगता है और पानी की कमी होने लगती है। नंबर सत्ताईस, अगर आपको नींद अच्छी नींद अच्छी नींद लेने के बाद भी शरीर थका हुआ महसूस करे तो समझ लीजिए आपको पानी की कमी है। जब भी सो कर उठें, एक से दो गिलास पानी ज़रूर पिएं। नंबर अट्ठाईस, तेज़ बुखार आने पर सर में गीली पट्टी रखने से बुखार जल्दी उतर जाता है। नंबर उनतीस, घुटनों पर दर्द है तो अखरोट की गिरी खाने से बहुत ही फ़ायदा मिलता है। नंबर तीस, शरीर की ताकत बढ़ाने के लिए अंकुरित चने, नींबू, प्याज, अदरक के टुकड़े, खीरा और काला नमक डालकर सुबह नाश्ते में खाएं। नंबर इकतीस, रात को सोते टाइम सरसों का तेल गुनगुने करके कान में दो बूंद डालने से कान में गंदगी बाहर निकल जाती है। नंबर बत्तीस, सुबह खाली पेट चार पांच नीम की पत्तियां चबाने से शरीर के फोड़े फुंसी ठीक हो जाते हैं। नंबर तैंतीस, सफ़ेद चीनी मै सफ़ेद सफ़ेद चीनी, मैदा, सफ़ेद नमक डाइट में कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि यह नुकसानदायक होते हैं। नंबर चौंतीस, अनार का जूस हाई ब्लड प्रेशर की समस्या को कम करता है। नंबर पैंतीस, अनार का जूस रोज़ाना पीने से खून की कमी पूरी होती है और दिल स्वस्थ रहता है। नंबर छत्तीस, सुबह की चाय के बदले नारियल पानी में नींबू का रस मिलाकर पीने से शरीर की गंदगी साफ हो जाती है और खून साफ होता है। नंबर सैंतीस, यदि आपकी आंखों के नीचे काले घेरे हो रहे हो तो समझ लीजिए आपको कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ रहा है। नंबर अड़तीस, अगर आपके हाथ पैरों में दर्द हो रहता है तो इसकी वजह है चाय ही है, क्योंकि चाय हमारी हड्डियाँ पर चाय का हमारी हड्डियों पर असर पड़ने लगता है और हड्डियाँ गलने लगती हैं। नंबर उनतालीस, गुलाब जल और बेकिंग सोडा मिक्स करके चेहरे पर लगाने से चेहरे की डेड स्किन निकल जाती है और रंग गोरा हो जाता है। नंबर चालीस, नींबू का छिलका पीस कर सर में लगाने से माइग्रेन की समस्या ठीक हो जाती है। नंबर इकतालीस, एक चम्मच शहद में काली मिर्च का पाउडर डालकर चाटने से खांसी जुकाम में आराम मिलता है। नंबर बयालीस, ज़्यादा गुस्सा करने वाले लोगों का लीवर कमज़ोर हो जाता है। नंबर तैंतालीस, अगर आपको लाल पेशाब हो रही है तो निमोनिया हो सकता है। नंबर चौवालीस, रोज़ाना सुबह गुलाब की खुशबू सूंघने से दिमाग तरोताज़ा रहता है और जवान रहता है। नंबर पैंतालीस, नारियल तेल में आंवला पीस कर ठंडा करके इसे बालों में लगाने से बाल काले हो जाते हैं। नंबर छियालीस, हफ़्ते में एक बार बड़ी इलायची का सेवन करने से सांस फूलने की समस्या नहीं होती है। नंबर सैंतालीस, कलौंजी के पानी से सिर धोने से बाल झड़ना कम हो जाता है। नंबर अड़तालीस, केले के छिलकों को दांत में रगड़ने से दांत चमकदार हो जाते हैं और पायरिया भी ठीक हो जाता है। उनपचास, रात को नींद खुलने के बाद तुरंत पानी नहीं पीना चाहिए, इससे खांसी जुकाम हो सकता है। नंबर पचास, गोलगप्पे खाने से ब्लड प्रेशर बैलेंस रहता है और पीलिया, डायरिया, आंतों की सूजन में राहत मिलती है। नंबर इक्यावन, चावल खाने के बाद थोड़ा सा नींबू का रस खा लें, इससे आपको गैस की दिक्कत नहीं होगी। Thanks for watching.